Hello everyone, welcome to my channel Tanu veg kitchen. Tanu kitchen में आज देखेंगे गाजर का अचार बनाने की एक आसान रेसिपी। सर्दियों के मौसम में गाजर मार्केट में अच्छी मिल जाती है, तो आइए इसकी अचार बनाने की रेसिपी शेयर करते हैं। सबसे पहले हमने गाजर को धो लिया है, धोकर इसका छिलका अलग कर लिया है, दोनों तरफ के डंठल अलग कर दिए हैं और इस तरह से लंबे लंबे पीसेस में काट लिया है। आप और भी किसी शेप में इसको काट सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़े भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ लंबे टुकड़े बनाकर गाजर के अचार के लिए तैयार कर लिए हैं। अचार के लिए हमने मीडियम साइज़ की गाजर लेनी है, ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए और ना ज़्यादा पतली। इस तरह से हमने सभी टुकड़े काट कर तैयार कर लिए हैं। कुछ मसाले भी तैयार कर लिए हैं, जिसका मेजरमेंट मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में दूंगी। एक कढ़ाई हमने गरम करने रख दी है, जिसमें चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल जब हल्का गर्म हो जाएगा तब इसमें गाजर के कटे हुए टुकड़े डाल देने हैं। स्लो फ्लेम करके इनको एक स्पैचुला से चलाते हुए इस तरह सॉफ्ट होने तक इनको पकाना है। दो से तीन मिनट इस तरह से चलाकर अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हमने लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, क्योंकि ये बहुत कम मात्रा में बनाया है इसलिए इसमें कम ही इस्तेमाल किया है हमने मसालों का। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच नमक, दो चम्मच पीली राई की दाल, यानी पीली राई को हमने पीस लिया है। ये मार्केट में भी आसानी से मिल जाती है, अचार में अधिकतर इस्तेमाल की जाती है। एक काली राई होती है, एक पीली राई। एक चौथाई चम्मच हींग। किसी भी अचार में हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, अचार टेस्टी बनता है, डाइजेस्टिव भी होता है। एक चम्मच चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स डालने से अचार का टेक्सचर बढ़िया आता है। सभी को एक चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को ऑफ करेंगे। ठंडा होने पर इसको एक कांच के जार में रख लेंगे। इसी तरह से आप और अधिक मात्रा में इस अचार को बना सकते हैं। ध्यान रहे अचार तेल में डूबा हुआ होना चाहिए तो कभी ख़राब नहीं होता है। तो आप भी ट्राई करिए इस गाजर के टेस्टी अचार को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना न भूलिए। देखिए ये मेरे पिछले साल का अचार है, एक साल से ये स्टोर किया हुआ है। इसी तरह के और अचार की रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.